नमस्कार, news world india देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। डेरा सच्चा सौदा का प्रमुख और रेप का दोषी ही गुरमीत राम रहीम इन दिनों 40 दिनों की पैरोल पर जेल से बाहर आया है और हरियाणा में पंचायत और आदमपुर विधानसभा सीट से होने जा रहे उपचुनाव से पहले राम रहीम को मिली पैरोल पर विपक्ष सवाल उठा रहा है और इस बीच सामने आया है कि राम रहीम ने हरिप्रीत का नाम बदलकर रूहानी दीदी कर दिया है। पैरोल पर बाहर आए राम रहीम से डेरे की गद्दी बदली जाने की अटकलों को लेकर भी सवाल पूछे गए हैं और इस दौरान ही राम रहीम ने कहा कि हम हैं, हम थे और हम ही गद्दी पर रहेंगे। और ये दोनों घोषणा राम रहीम ने उत्तर प्रदेश के बागपत में मौजूद बरनाला आश्रम में साध संगत को संबोधित करते हुए की है। हरियाणा में आगामी जो निकाय चुनाव है उसको देखते हुए कई नेता गुरमीत राम रहीम के संगत में और पहुंचकर ही आशीर्वाद भी ले रहे हैं। और राम रहीम ने जेल से निकलते ही सोशल मीडिया पर अपना एक वीडियो भी अपलोड कर दिया और अनुयायियों से भी संदेश दिया है कि 2 बार सोशल मीडिया के जरिए सत्संग किया। सत्संग को यूपी, हरियाणा, राजस्थान, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश आदि प्रांतों और विदेशों में रह रहे यूनानियों को भी जो है यूट्यूब पर सुना गया है। कांग्रेस के नवनिर्वाचित अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे आज पदभार संभालेंगे और अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी मुख्यालय में सुबह 10:30 बजे वो सोनिया गांधी, राहुल गांधी और छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल और पार्टी के अन्य वरिष्ठ नेताओं की मौजूदगी में अध्यक्ष पद संभालेंगे। इससे पहले वो सुबह 8 बजे राजघाट, शांतिवन, विजय घाट, शक्ति स्थल, वीरभूमि और क्षमता स्थल जाएंगे। खड़गे ने मंगलवार को शाम 6 बजे पूर्व पीएम डॉक्टर मनमोहन सिंह से उनके आवास पर जाकर मुलाकात की और कांग्रेस अध्यक्ष के चुनाव में मल्लिकार्जुन खड़गे के खिलाफ शशि थरूर ने दावा ठोका था। इस दो चुनाव में ही खड़गे ने शशि थरूर को 6,825 वोट से मात दी थी और खड़गे को 7,897 वोट मिले थे। वहीं शशि थरूर के खाते में 1,072 वोट आए थे। मल्लिकार्जुन खड़गे के रूप में ही कांग्रेस को 24 साल बाद गांधी परिवार से बाहर का अध्यक्ष मिला है और इससे पहले सीताराम केसरी गेर और गांधी अध्यक्ष रहे थे। और आपको बताते हैं कि कांग्रेस के ही 137 साल के इतिहास में अध्यक्ष पद के लिए 6वीं बार चुनाव हुए हैं।
ऑस्ट्रेलिया की मेजबानी में खेले जा रहे T20 world cup 2022 में भारत और नीदरलैंड के बीच होने वाले मैच से पहले विवाद सामने आया है। सिडनी में 27 अक्टूबर को होने जा रहे मैच से पहले टीम इंडिया ने उन्हें मिलने वाली सहूलियतों को भी लेकर नाराजगी जाहिर कर दी है और बीसीसीआई सूत्रों के मुताबिक टीम इंडिया के प्रैक्टिस को सेशन के दौरान ही ठंडा और बेकार खाना परोसा गया। उन्हें सिर्फ सैंडविच और दिया गया है। इसके साथ ही बताया जा रहा है कि टीम इंडिया ने आईसीसी को बताया है कि सिडनी में ही प्रैक्टिस सेशन के बाद दिया गया खाना ठंडा और बेकार था। बताया जा रहा है कि टीम इंडिया के प्रैक्टिस भी नहीं की है और इसके साथ ही आपको बता दें कि क्योंकि उन्हें प्रैक्टिस के लिए जो लोकेशन दी गई थी वो उनके होटल से 42 किलोमीटर दूर थी। दरअसल टीम इंडिया को ब्लैक डाउन के प्रैक्टिस की जगह दी गई थी। इस जगह की दूरी उस होटल से 42 किलोमीटर दूर है और जहां टीम इंडिया ठहरी हुई है। तो आपको खबर बता रहे हैं जहां पर टीम इंडिया की शिकायत आई है, जहां पर पता चल रहा है कि उन्हें प्रैक्टिस का मौका नहीं दिया गया था और भोजन के बारे में उन्होंने बताया है कि भोजन भी ठंडा था। ब्रिटेन के नए प्रधानमंत्री बनते ही ऋषि सुनक एक्टिव मोड में नजर आ रहे हैं। उनकी तरफ से कैबिनेट में बड़े बदलाव कर दिए गए हैं। इन बदलाव ने कई बड़े संकेत भी दे दिए हैं। सुनक ने अपनी निजी पसंद को पीछे छोड़ते हुए कई ऐसे चेहरों को जगह दी है जो उन्हें छोड़कर दूसरे के वफादार रहे हैं। ऐसे में अपनी कैबिनेट में सुनक ने संतुलन साधने का प्रयास किया है और इसके साथ ही संकेत दिया गया है कि वे सभी को साथ लेकर चलना चाहते हैं, सभी के साथ मिलकर ब्रिटेन का विकास करना चाहते हैं। और ऋषि सुनक ने की कैबिनेट में ही वैसे तो कई बड़े चेहरे को जगह दी गई है, लेकिन जिसने सबसे ज्यादा ध्यान खींचा है वो सुएला ब्रेवरमैन है का नाम बताया जा रहा है। वैसे तो सुएला भारतीय मूल की हैं, लेकिन कुछ दिन पहले उन्होंने ही भारतीयों के लिए एक विवादित टिप्पणी भी कर दी थी। उन्होंने कहा था कि कई भारतीय प्रवासी वीजा की अवधि समाप्त होने पर ही ब्रिटेन में नहीं रहते हैं और ब्रिटिश लोगों के ही ब्रेग्जिट से हटने के लिए ही इसलिए वोट नहीं दिया था। भारतीयों के लिए ही ब्रिटेन की सीमा इस तरफ से खोल दिया गया है, लेकिन सुनक ने अपनी कैबिनेट में उनकी वापसी करवा दी है और उन्हें एक बार फिर गृह मंत्री का पद दे दिया है। तो आपको खबर बता रहे हैं जहां पर भरतवंशी सुएला की हुई वापसी बताई जा रही है और ऋषि सुनक ने कैबिनेट में बड़ा फेरबदल भी कर दिया है।
मुरादाबाद में देर रात नवाबपुरा में हुए पथराव के वीडियो सामने आए हैं, जहां पर पथराव की सूचना को देखते हुए कई थानों के फोर्स बुलाया गया था और साथ ही आपको बता दें कि पीएससी को भी बुलाया गया था। वहीं मामले की गंभीरता को देखते हुए एसपी सिटी और एडीएम सिटी भी घटनास्थल पर पहुंचे और एसपी सिटी अखिलेश भदौरिया ने बताया है कि दीपावली पर जुआ खेल रहे दो पक्षों में हुए झगड़े के बाद पथराव होने की सूचना पुलिस बल को दी गई थी और वहीं पुलिस ने देर रात पथराव करने वालों को पकड़ने के लिए पुलिस ने ही सर्चिंग अभियान चलाया और कई लोगों को हिरासत में लिया गया। तो मुरादाबाद से आपको खबर बता रहे हैं, जहां पर दो पक्ष जो है वो जुआ खेल रहे थे दिवाली के अवसर पर, जहां पर पुलिस को सूचना इसकी दी गई और पथराव की भी सूचना मिली थी, जिसको देखते हुए थानों के कई फोर्स बुलाए गए थे और पीएससी को भी बुलाया गया था। और मामले की गंभीरता को देखते हुए एसपी सिटी और एडीएम सिटी भी घटनास्थल पर पहुंचे और एसपी सिटी अखिलेश भदौरिया के अनुसार बताया गया है कि दीपावली पर जुआ खेल रहे दो पक्षों में हुए झगड़े के बाद पथराव होने की सूचना पुलिस बल को दी गई थी और वहीं पुलिस ने देर रात ही पथराव करने वाले दोनों पक्षों को पकड़ने के लिए पुलिस ने सर्चिंग अभियान भी चलाया और कई लोगों को हिरासत में भी लिया गया है। शहर के देहली गेट थाना क्षेत्र के गोविंद नगर इलाके के रहने वाले युवक पर पत्नी को गायब करने के आरोप में पुलिस के उत्पीड़न से तंग आकर आत्महत्या करने का मामला सामने आया है। घटना के बाद परिजन और स्थानीय लोगों ने भारी तादाद में इकट्ठा होकर थाने में शव रखकर सड़क कर जाम कर दिया और थाना प्रभारी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर कार्रवाई की मांग की है। सुरक्षा की दृष्टि से पुलिस फोर्स तैनात है और वहीं इस दौरान मौके पर पहुंची बीजेपी पूर्व मेयर शकुंतला भारती और अलीगढ़ मंडल भाजपा उपाध्यक्ष विवेक श्रीवास्तव प्रदर्शनकारियों को समझाने में लगे हुए और इस दौरान ही मौके पर पहुंचे भीम आर्मी पार्टी के नेता का कहना है कि आज जो घटना हुई है, थाना अध्यक्ष और दो दरोगा है, उन्होंने ऐसा प्रेशर एक युवा साथी पर बनाया जिसने अपनी जान देकर उस दुख को खत्म करने का प्रयास किया।
कल रात्रि को दिल्ली गेट क्षेत्र में रहने वाले एक व्यक्ति द्वारा आत्महत्या कर ली गई थी, जिसके संबंध में उसके परिजनों द्वारा बताया गया कि एक महिला जिसके जो बिचौलिया थी इसमें, उसके कहने पर उसके पति और इनके ऊपर उसको गुमशुदा करने का आरोप लगाया गया था, जिसमें इनके द्वारा ये बताया गया कि उनके द्वारा महिला द्वारा इनको धमकी दी गई, जिस पे महिला के ऊपर मुकदमा लिखाया गया है।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। खबरों का सिलसिला लगातार जारी है, आप देखते रहिए news world india.